आज का टॉपिक इंतहाई इम्पोर्टेंट है तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ जो है सर क्रीक और इसको हम 24 पैरेलल भी कहते हैं। ये Pakistan और India के दरमियान एक डिस्प्यूट है, जो कि 1947 में इसको रिजॉल्व नहीं किया गया और स्टिल आज तक ये डिस्प्यूट है। अब इस चीज़ को जानने के लिए हमें इस, सबसे पहले इसकी तारीख़ जाननी चाहिए कि ये असल में ये इशू कहाँ से इमर्ज हुआ। 1914 में सिंध रेजोल्यूशन के नाम से एक एग्रीमेंट हुआ, रेजोल्यूशन हुई, जिसमें सिंध गवर्नमेंट ने महाराजा कच्छ के साथ ये तय पाया कि जो क्रीक का हिस्सा है ये पूरे का पूरा सिंध का पार्ट है। जबकि 1925 में ब्रिटिशर ने एक मैप जारी किया जिसमें आधा हिस्सा इसका India के पास दिखाया गया और आधा आधा जो है वो Pakistan के पास दिखाया गया। अब इस बात को समझने के लिए आप इस डायग्राम में देखिए, जो मैंने लाइन खींची है जिसको मैंने लिखा हुआ है बाउंड्री ऑफ सिंध, ये पूरी का पूरा जो है बाउंड्री ऑफ सिंध है, मतलब यहाँ तक सिंध की बाउंड्री है और इस तरफ India का गुजरात शुरू हो जाता है। Pakistan ने इस बाउंड्री को ग्रीन लाइन नाम दिया है। अब ये जो शेडेड एरिया है ये वाटर है सारा। अब India क्या कहता है कि ये जो रेड लाइन है, जहाँ मैंने रेड लाइन लिखा है, ये red line half water Pakistan को हम देते हैं और हाफ हमारा है। हालांकि Pakistan क्लेम करता है कि पूरे का पूरा जो ये जो शेडेड एरिया है ये हमारा है और रन ऑफ कच्छ में 900 किलोमीटर तक हिस्सा भी हमारा है। ये Pakistan का क्लेम है और India का क्लेम है कि जो रेड लाइन है ये असल बॉर्डर है और Pakistan का क्लेम है जो ग्रीन लाइन है ये असल बॉर्डर है। ये अब इशू चल रहा है। जब उन्नीस में सर रेडक्लिफ ने डिमार्केशन की तो उसने इस जगह को इतना अहम नहीं समझा और इसके डिस्प्यूट पे इतना ध्यान नहीं दिया उस टाइम, जिसकी वजह से आज Pakistan और India के अक्सर टसल होते हैं। 1965 का वॉर भी जो था वो इसी मसले से पैदा हुआ था। रन ऑफ कच्छ में एक छोटी झटपट हुई थी जिसकी वजह से ये मसला इरेज हुआ था। फिर 1971 की जंग हुई। 1971 के बाद शिमला एग्रीमेंट साइन किया गया जिसमें इस इन सारे एरिया को लाइन ऑफ कंट्रोल का नाम दे दिया गया था। अब क्रीक बोलते किसे है? क्रीक का मतलब है नैरो शेल्टर्ड वाटर वे, जहाँ बिल्कुल छोटा सा जो दरिया भी ना हो लेकिन दरिया से थोड़ा बड़ा बड़ा हो और पानी का एक इस तरह दरिया की शक्ल में हो लेकिन दरिया जितना पानी उसमें ना हो और दरिया जितना गहरा ना हो, क्रीक उसे कहते हैं। और इस क्रीक का जो पानी है वो अरेबियन सी में गिरता है और जब इंडस वाटर में टाइडल्स प्रोड्यूस होते हैं तो ये पानी जो है क्रीक तक पहुंच आता है।
India में इसको बैन गंगा भी कहते हैं और इसको मतलब आज़ादी से पहले इसको बैन गंगा भी कहा जाता था। और फिर जो था इसका नाम क्रीक इसलिए रखा गया क्योंकि वहाँ का एक कमिश्नर था ब्रिटिशर का, उसके नाम पे इस एरिया का नाम सर क्रीक रखा गया। फिर ऐसा हुआ जब 1965 का वॉर हुआ तो ब्रिटिश के उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर विलियम्स, विलियमसन ने कहा कि इस मामले को जो है आप इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल फॉर आर्बिट्रेशन में ले जाए और इस मसले को सॉल्व कर दिया जाए। और ये मसला लेके गए थे उनको वहाँ 19 फरवरी 1968 को और इसका फ़ैसला ये आया कि 90 परसेंट एरिया जो है वो India का है और 10 परसेंट एरिया जो है वो Pakistan का है। आर्बिट्रेशन ने ये फ़ैसला दिया। अब Pakistan का ये क्लेम है कि ये तो आता सिंध में है तो ये सिंध की मलकियत है तो ये सारे का सारा जो है ये Pakistan Pakistan का है, इस पे India का कोई हक नहीं है। फिर उन्नीस सौ निन्यानवे में जो हुआ, कारगिल हुआ तो उसमें इसी इलाके पे, सर क्रीक के इलाके पे इंडियन एयरफोर्स ने Pakistan का एक नेवी का जहाज़ गिराया तो उधर से ये मसला जो है ज़्यादा तेज़ हुआ। इस पर दो हज़ार उन्नीस सौ सतानवे से लेकर 2010 तक तकरीबन 12 मीटिंग्स हो चुके हैं दोनों मुल्कों के दरमियान कि इस मसले को किसी तरह हल किया जाए। 2008 के मीटिंग में तकरीबन मामला तय पा गए थे, लेकिन मुंबई हमला हुआ और India का क्लेम था कि मुंबई अटैक जो है वो Pakistan से आए थे तो ये मसला फिर वहाँ रुक गया था। और Pakistan India के इस क्लेम को इसी, इसलिए रद्द करता है कि जो तलवेग डॉक्टराइन है, ये उस जगह पे होता है जहाँ साल के बारह महीने नेविगेशन होती है। ये और वो नॉन टाइडल एरिया के लिए होता है, जहाँ जो नॉन टाइडल एरिया होते हैं, वहाँ ये जो डॉक्टराइन है, वहाँ ये अप्लाई होता है तलवेग का डॉक्टराइन। जो टाइडल जो टाइडल वेव से प्रोड्यूस करता है पानी, जैसे कि सर क्रीक जब इंडस रिवर में टाइडल्स आते तो यहाँ पानी आता है मानसून के टाइम, जैसे जून, जुलाई, अगस्त में यहाँ पानी ज़्यादा होता है और फिर जो है पानी चला जाता है, कम हो जाता है। तो इसलिए जो है Pakistan India के इस क्लेम को रद्द करता है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये छोटा सा इलाका है, इस पे दोनों मुल्क आपस में क्यों इतना लड़ रहे हैं? तो इसकी एक अपनी इम्पोर्टेंस है, लेकिन वो स्ट्रेटेजिक और मिलिट्री इम्पोर्टेंस नहीं है, वो है यहाँ बहुत फ़िश रिसोर्सेज पाए जाते हैं। ये एशिया का तकरीबन दूसरा तीसरा जगह है जहाँ सबसे ज़्यादा फ़िशिंग हो सकती है। मतलब ये जो फिशर है यहाँ फ़िश पकड़ते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि Pakistan के कुछ फिशर जो है वो India में कैद हो जाते हैं और कुछ India के फिशर जो है यहाँ कैद हो जाते हैं, क्योंकि इस एरिया पे कोई एग्जैक्ट बॉर्डर मार्क नहीं किया गया है कि ये बॉर्डर है। बस उन्होंने आइडिया लगाया है कि इतना हमारा इतना आपका। तो अगर कोई फिशर आम आदमी क्रॉस कर ले तो दोनों मुल्कों के लोग वहाँ उसको पकड़ लेते हैं। दूसरा इसका जो फ़ायदा यहाँ shell gases है, हाइड्रोकार्बन के ज़ख़ायर इनको पाए जाते हैं। shell gases के ज़ख़ायर, हाइड्रोकार्बन के ज़ख़ायर यहाँ पाए जाते हैं। और India क्लेम करता है अगर हम इस जगह को सेव नहीं करेंगे, India का क्लेम है, तो यहाँ से टेररिस्ट आते हैं। और उनका क्लेम है कि मुंबई अटैक जो हुआ था 2008 में, तो टेररिस्ट इसी जगह से आए थे। तो ये वो डिस्प्यूट है जिसकी वजह से दोनों मुल्कों में अक्सर टसल रहती है और फायर एक दूसरे पे अक्सर वर्ड के फायर करते हैं, कभी गन से फायर करते हैं। ये इशू चल रहा है दोनों मुल्कों में। उम्मीद है आपको समझ आया होगा ये इशू।